Hello friends, welcome my YouTube channel bird lover Debjit. तो आज आपको दिखाएंगे कि कौन सा चिक्स है java Sparrow का कब आप सेपरेट कर सकते हो, वही मैं इस वीडियो में दिखाऊंगा। और कैसे पहचान सकते हैं कि वो कि सेल्फ फीड हो चुका है, वही मैं इस वीडियो में आपके साथ शेयर करूंगा। तो आप इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक ज़रूर देखना और पसंद आए तो एक लाइक कर देना। और जो व्यूअर्स मेरे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो चलिए फ्रेंड वीडियो स्टार्ट करते हैं और एक एक करके java Sparrow को पकड़ते हैं और आपको दिखाते हैं, ठीक है।
तो चलिए देखते हैं कि java Sparrow का जो चिक्स है वो कब अपने पेरेंट्स से अलग कर सकते हैं, ठीक है। और आप देखना कि java Sparrow का जो चिक्स है वो अपने पेरेंट्स से जब अलग करेंगे तो कुछ दिन के बाद आपका जो चिक्स है वो java Sparrow एक्सपायर कर जाता है, ठीक है। तो मैं जो बात जो मेरे पास जो एक्सपीरियंस है वो अभी आपके साथ शेयर करूँगा। देखना कि java Sparrow का जो चिक्स है जब शिफ्ट करेंगे तो वो नहीं मारेगा, ठीक है। और देख सकते हैं ये एकदम छोटा वाला जो चिक्स है और ये कुछ बड़ा हो चुका है और इसका जो चोंच है एकदम ब्लैक नहीं है, ठीक है। इसका जो चोंच है एकदम पिंक कलर का हो चुका है। तो जो चिक्स होगा उसका जो चोंच होगा वो एकदम ब्लैक होगा, ठीक है। और ये टेल देख सकते हैं, जो चिक्स चिक्स java Sparrow होगा उसका टेल के टेल का जो फेदर है वहाँ पर जो ब्लैक रहेगा, ठीक है। जो चिक्स होगा उसके विंग्स पर, जो टेल के विंग्स पर ब्लैक रहेगा। और जो जब java Sparrow का जो चिक्स है वो जब बड़ा हो जाएगा या सेल्फ हो जाएगा तो आप उसका जो टेल के पास विंग विंग से जो ब्लैक ब्लैक नहीं रहेगा, ठीक है। आप इससे पता लगा सकते हैं और मेरा जो एक्सपीरियंस है उससे मैंने शेयर किया है। जब देखना छोटा चिक्स होगा, होगा उसका अच्छी तरीके से फेदर नहीं आएगा और जो विंग्स है वहाँ पर देखना कि ब्लैक रहेगा, ठीक है। तो आप अपने चिक्स को आप मत अलग करना, ठीक है। मेरा जो एक मेरे जो एक्सपीरियंस है मेरे उसी से मैं ये बात शेयर करता हूँ, ठीक है। हर बीडर का हर टाइप का जो पहचान होता है, मैं इससे पहचान लगाता हूँ कि मैं तब मैं जाके आपका मेरा जो java Sparrow है उसको अलग करता हूँ, ठीक है। और चलिए एक और java Sparrow को मैं पकड़ता हूँ और इसे थोड़ा बड़ा है और उसे मैं पकड़ के दिखाता हूँ, ठीक है। और आपका और इससे भी नहीं होगा तो आप देखना कि केज के पास में बैठकर एक या दो घंटा आप बैठकर देखना कि आपका जो java Sparro का जो चिक्स है वो सही तरीके से जो खाने का बर्तन है वहाँ पर खाना खा रहा है कि नहीं, ठीक है। तो खाना खा रहा है तो उसको पाँच या छः दिन आपको वॉच करना है अच्छी तरीके से और तब कुछ दिन के बाद आपको अलग कर देना, ठीक है। और आप देखना कि आपका जब उसका पेरेंट्स जब अंडा ले करेगा तो अंडे पर जो ब्लड आ जाएगा तो उससे कुछ दिन के बाद ही आप चिक्स अलग कर सकते हैं, ठीक है। इससे भी आपको फ़ायदा मिल सकता है। ये देख सकते हैं उससे बड़ा एक चिक्स है और ये एकदम सेल्फ हो चुका है। इसका जो चोंच है वहाँ पर एकदम पिंक कलर हो चुका है और थोड़ा थोड़ा ब्लैक है, ठीक है। इसको मैंने कुछ दिन पहले ही अलग कर दिया है। और मेरा जो नॉलेज है मैं इसे बोलता हूँ कि आप जब छोटा चिक्स होगा उसका जो चोंच होगा उसके पास ब्लैक ब्लैक जो ब्लैक होगा, ठीक है। और टेल के पास रेड जो ब्लैक रहेगा, विंग्स पे टेल पर जो विंग्स फेदर होता है वहाँ पर ब्लैक रहेगा, ठीक है। और जब वो सेमी जब वो सेल्फ हो जाएगा आप समझ जाना कि उसके जो विंग्स है वहाँ पर ब्लड नहीं रहेगा विंग्स पर, फेदर पर, ठीक है। तब भी आप समझ सकते हैं, ये मेरा पहचान है। मैं इससे हमने जो java Sparrow है उसको मैं अलग करता हूँ और मेरा जो java Sparrow है वो एकदम सही रहता है अलग कर देने के बाद, ठीक है। तो इसको छोड़ देते हैं जो केज के, मैं इसी तरीके से मैं चार या फाइव फाइव केज पर जो मेरा java Sparrow है उसको मैं दिखाता हूँ। जो स्टेप बाय स्टेप मेरा जो java Sparrow का क्लाच हुआ है उसको मैं आहिस्ता आहिस्ता पकड़ के आपको दिखाता हूँ और आपको नॉलेज देता हूँ, ठीक है। और इससे जो थोड़ा बड़ा है उसको मैं पकड़ता हूँ, ये सेमी सेमी पर जा रहा है, ठीक है। सेमी एडल्ट अभी हो रहा है और इसका जो कलर है अभी आ रहा है थोड़ा थोड़ा। और ये इस सीजन पे मैं जो java Sparrow इसको बीडिंग नहीं लूँगा, नेक्स्ट सीजन में इसका बीड लूँगा। अब देख सकते हैं इसका जो हेड है ये एकदम सेमी पर जा रहा है, सेमी नहीं हुआ है, ठीक है, सेमी पर जा रहा है। और देख सकते हैं ये ब्लैक हो चुका है हेड के पास और आधा जो हेड है वो अभी कलर नहीं आया है और ये ब्लैक जावा है, ठीक है। कुछ दिन के बाद आ जाएगा। आप देख सकते हैं इसका कलर क्या है, ये अभी मॉल्टिंग पर है। और मॉल्टिंग करेंगे जब बर्ड मॉल्टिंग करते हो उस टाइम पर आप अपने बर्ड को थोड़ा अच्छा अच्छा खाना और विटामिन प्रोवाइड करना होता है, क्योंकि बर्ड का जो शरीर है वहाँ पर थोड़ा नाजुक हो जाता है और उसको पेन भी होता है, ठीक है। जब नया फेदर आता है तब पेन होता है। तो इस टॉपिक में बाद में डिस्कस करेंगे। और आप बताते हैं कि अब java Sparrow को जब अलग कर देंगे जो चिक्स है उसको एक हफ्ते के लिए आपको अच्छी तरीके से खाना प्रोवाइड करना होगा, ठीक है। और जब देखना आपका जो बाट है java Sparrow उसको ट्रेस में नहीं आना चाहिए। आपका जो java Sparrow होगा उसको ट्रेस में मत आना देना। जब अलग करेंगे उस उस दिन के बाद, कुछ दिन के बाद आपको अपने बाट को ट्रेस पे नहीं आना देना चाहिए, ठीक है। और आपका जो बाट है वो वहाँ पर भी एक्सपायर कर जाता है, इसीलिए आप जब बाट को अलग करेंगे तो कुछ दिन अच्छी तरीके से अपने बाट को java Sparrow chicks को अच्छी तरीके से खाना देना होगा, उसको जो पसंद है वो खाना देना होगा, अच्छी तरीके से पैटी देना होगा, जो कैनरी सीड वगैरह वो देना होगा, ताकि आपका जो बाट है वो सर्वाइव कर जाए, ठीक है। इसीलिए मैं जो मेरा जो एक्सपीरियंस है वो मैंने शेयर किया है। और हर ब्रीडर का हर अलग अलग टाइप का जो ओपिनियंस होता है मैं इससे पहचानता हूँ और इससे मेरा जो java Sparrow है वो बहुत ही अच्छी तरीके से रहता है और कुछ भी नहीं होता। तो इस वीडियो को आपको अच्छा लगा तो एक कमेंट लाइक कर देना और मेरे चैनल पर जो व्यूअर्स मेरे चैनल विजिट करें वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ। आपको किस टॉपिक पर वीडियो चाहिए आप ज़रूर से ज़रूर कमेंट कर सकते हैं, मैं उस टॉपिक उस टॉपिक पर मैं वीडियो देने की कोशिश करूँगा, ठीक है फ्रेंड्स।